Hello Friends, Myself दिवेश and you are watching Channel Explain So guys, finally Delhi University ने अपनी जो साइट है, साइट के उपर Regular और NCWeb के जो Examination Form है उनको Release कर दिया है मैं दुबारा बता दूँ, Examination Form जो है वो इस साइट पर आपको मिलेंगे साइट का लिंक भी आपको Description में मिल जाएगा नीचे की तरफ और यह जो Form में आपको दिखाने वाला हूँ, यह Notification Regular और NCWeb के Students के लिए है, SOL के Students के लिए भी कोई Notification नहीं आएगा जैसे ही आएगा आपको Channel Explain पर अपडेट कर देंगे, बस Channel से सब्सक्राइब करके Channel से Connected रहना, तो आपको Notification देखना कैसे है, और Examination Form Fill कैसे करना है, आपको साइट पर आना है, यह जो साइट है, exam.du.ac.in, इस साइट का Link आपको description में दे रखा है, वहाँ से आप given है, जाके copy based कर सकते हो, साइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर Notification वाला section ही आपके दिखेगा, Notification पर क्लिक करना है, तो जैसे आप Notification पर क्लिक करोगे, तो आपको उपर दो Notices दिख रहे होंगे, ठीक है, सबसे उपर जो है ना, दो Notices, एक यह वाला और एक यह वाला, तो जो पहला Notices है, यह है हमारे Regular वाले Students के लिए, और दूसरा Notices जो है हमारे NCWeb के Students के लिए, ठीक है, तो आप जाके चेक आउट कर सकते हो, NCWeb का जो यह Notices पे क्लिक किया, इसको डाउनलोड कर लेंगे, यह हमारे सामने Notification आच चुका है, और यह Notification NCWeb के लिए, इससे उपर वाला जो था, वो Regular के लिए, अभी SOL के लिए, कोई भी Notification नहीं आए, ठीक है, तो सबसे पहले आपको इसमें क्या-क्या चीशे चेक करनी, यहाँ पे ल यहाँ पर नीचे है, इसकी लाश्ट डेट जो है, एक्जामनेशन फॉर्म को फिल करने की, वो भी मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे आपको दे रखा है, पच्चेस साथ 2022, ठीक है, मतलब कि पच्चेस जुलाई जो है, इसकी लाश्ट डे है, यहाँ चम्टी, यहाँ पे लिरका, HTTPS, ऐसकर के, slc.uod.ac.in, यह लिंक जो है, आपको डिस्क्रिप्शन में भी गिवन मिलेगा, और इसी लिंक पे जाके, आपको अपना फॉर्म फिल अप करने है, आपकी जो फीस होगी, 700-600 रुपे, वो आपको पे करनी है, सबसे प अपने course select करवाएगा, आप second semester में हो, या fourth semester में हो, उसके बाद अपनी complete submit examination form करना है, complete सारा करने के बाद, last में आपको payment कर देनी है, payment जैसी करोगे, वो सारा verify हो जाएगा, चेक हो जाएगा, नीचे undertaking देख लेना, कोई गलती मत करना, ठीक है, और बाकी यह नीचे आप पूलर वालों का, NC5 वालों यह भी ठीक है, तो जाके दोनों notification चेक करके अपना भरना start करो, मैं मिलूँगा, next video में, कोई help चीए, कुछ भी पूछना है, तो मैं मिलूँगा, comment section में, comment open है, comment में, आप comments कर सकते हो, अभी के लिए तनी, see you data and bye bye, thank you.